Hello students, welcome to ATP. कैसे हैं आप लोग? बच्चों, एनिमल डाइवर्सिटी चैप्टर की हम बात कर रहे हैं और हम एनिमल डाइवर्सिटी में अब तक फाइलम कॉर्डेटा में नॉन कॉर्डेटा की बात कर चुके हैं और फाइलम कॉर्डेटा भी हमने स्टार्ट कर दिया है, जिसमें फाइलम कॉर्डेटा में हमने अब तक बात की है किसकी? फाइलम कॉर्डेटा में हमने सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा की बात की है और एक सब फाइलम वर्टिब्रेटा की बात हमने स्टार्ट की है, जिसके डिवीजन एग्नेथा में हम साइक्लोस्टोमेटा की बात कर चुके हैं और हम डिवीज़न ग्नैथोस्टोमेटा में बात कर रहे हैं आने वाली दो सुपर क्लासेस में। पहली क्लास जिसका नाम था पाइसेस, वो हमने कंप्लीट किया लास्ट लेक्चर में। उसके हमने बात, बात की सुपर क्लास टेट्रापोडा की और सुपर क्लास टेट्रापोडा में आने वाली चार क्लासेस में पहली क्लास हम कंप्लीट कर चुके हैं जिसका नाम था एम्फीबिया। आज हम जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो है class REPTILIA. बात करते हैं class REPTILIA की। याद रखें, इवोल्यूशन के टाइम में मीजोजोइक एरा, मीजोजोइक एरा जो था वो गोल्डन एज था रेप्टाइल्स का। Mesozoic era is a age of reptiles, या फिर हम बोल सकते हैं एरा ऑफ रेप्टाइल्स। पूरा एरा ही ऐसा था जो रेप्टाइल्स का था, एज ऑफ रेप्टाइल्स थी पूरी। कौन सा एरा अगर हम बात करें? मीजोजोइक एरा। मीजोजोइक एरा को बोला जाता है एज ऑफ रेप्टाइल्स या गोल्डन पीरियड ऑफ रेप्टाइल या गोल्डन एरा ऑफ रेप्टाइल ज़्यादा अच्छा वर्ड है। वर्ड की बात करते हैं, वर्ड से बात आई तो REPTILIA वर्ड कहाँ से आया? REPTILIA वर्ड आया है रैप्टम से, और रैप्टम वर्ड का मतलब होता है क्रॉलिंग और क्रीपिंग। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो क्रॉलिंग करते हैं, जो क्रीपिंग मूवमेंट करते हैं, इसका मतलब सीधा सीधा अगर मैं बोलूं जो रैंक कर चलते हैं, उनको हम रखते हैं REPTILIA में। तो चलिए सबसे पहले मैं जनरल कैरेक्टर्स की बात करता हूं, REPTILIA के कुछ जनरल कैरेक्टर बताता हूं। साइड में एक डायग्राम जो आपको दिख रहा है उससे आपको एक बात क्लियर हो रही होगी कि REPTILIA में हम बात करने वाले हैं स्नेक की, REPTILIA में हमारी बात होने वाली है किसकी? लिजर्ड की। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं टॉर्टोइज की, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं स्फिनोडॉन की, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं क्रोकोडाइल, एलिगेटर एंड गैवियलिस की। तो चलिए इन सभी एनिमल्स जो आप आसपास देखते रहते हैं और बहुत उनमें से कुछ बहुत ही हॉरिबल हैं, जिनको देखकर जो बहुत पॉइजनस है, जिनको देखकर हम काफ़ी डरे हुए होते हैं, जिनसे हम डरते हैं, जो हमारे लिए बहुत डेंजरस भी होते हैं, और चलिए जो उनमें से कुछ जो हैं वो काफ़ी शांत होते हैं, काफ़ी पोलाइट होते हैं, उन सभी रेप्टाइल्स के मेंबर्स की बात करते हैं। चलिए बात करते हैं REPTILIA के मेंबर के जनरल कैरेक्टर की। और सबसे पहले मैंने बताया था कि REPTILIA वर्ड का मतलब है रैप्टम, उसी को मैंने पहले पॉइंट पे रखा है। क्या लिखा है बच्चों? Their name refers to their creeping और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। ये रैंक कर चलते हैं, इसीलिए इनका नेम रखा गया है रैप्टम, और रैप्टम से वर्ड बना हमारा REPTILIA. सेकंड पॉइंट की बात करते हैं, दे आर कोल्ड ब्लडेड और पोइकिलोथर्मल। पोइकिलोथर्मल और कोल्ड ब्लडेड एनिमल के लिए मैंने एक बार आपको पहले ही बताया कि वर्ड यूज करते हैं एक्टोथर्मल।
एक्टोथर्मल या कोल्ड ब्लडेड या पोइक्लोथर्मल एनिमल वो हैं जो अपना बॉडी टेम्परेचर इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं कर पाते। और अगर इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने बॉडी टेम्परेचर को अगर चेंज नहीं कर पाते तो क्या होगा बच्चों, ये उस कंडीशन में क्या करेंगे, हाइबरनेशन, एस्टिवेशन जैसा प्रोसेस मेनली एम्फीबिया करते हैं, लेकिन ये भी इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं रख पाते। अगर हम इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि इनकी 6000 स्पीशीज़ हैं, अगर हम एम्फीबियंस की बात करें तो 3000 स्पीशीज़ थी और वहाँ पर मैंने बताया था कि वो मोस्ट एंडेंजर्ड वर्टिब्रेट्स हैं, लेकिन इनका नंबर, रेप्टाइल्स का नंबर एम्फीबियंस से ज़्यादा है, इनकी 6000 स्पीशीज़ लिविंग है। But fossils show that 200 million years ago the reptiles were the most dominant animal on the earth. माना जाता है कि करीब 200 मिलियन साल पहले, सबसे पहले हमारे 200 मिलियन साल पहले इस अर्थ पर सबसे डोमिनेंट एनिमल कौन थे? रेप्टाइल्स। और आपने जिस रेप्टाइल का नाम सुना है वो भी उसी टाइम पीरियड में था, वो था डायनासोर। ठीक है, और ये 200 मिलियन साल पहले जिस ईयर की बात कर रहा है 200 एम वाई ए, वो था क्या? मीजोजोइक एरा। वही तो मीजोजोइक एरा था जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो है गोल्डन एज ऑफ रेप्टाइल। करीब 200 मिलियन ईयर्स अगो था। मीजोजोइक के बाद अभी जो एरा चल रहा है वो है सीनोजोइक एरा, लेकिन उस टाइम जो एरा था वो था मीजोजोइक एरा। हर्पेटोलॉजी क्या है बच्चों? Herpetology is a study of reptiles. Reptiles की स्टडी को हम हर्पेटोलॉजी कहते हैं। इसके अलावा कभी आपसे पूछ लिया जाए कि व्हाट इज सर्पेंटोलॉजी, तो ऐसा भी वर्ड आपके सामने आ सकता है, सर्पेंटोलॉजी। नाम से ही समझ में आना चाहिए बच्चों। सर्पेंटोलॉजी जो होता है उसे बोला जाता है, क्या बोला जाएगा बच्चों? सर्पेंटोलॉजी के लिए एक और वर्ड मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पर। सर्पेंटोलॉजी के साथ साथ एक वर्ड और यूज़ कर लें ताकि वो भी आ जाए तो आप कर सकें। ऑफिडियोलॉजी, ऑफिडियोलॉजी ये या ऑफियोलॉजी भी लिखा आता है, ये है study of snakes, study of snakes. ठीक है, स्नेक्स की स्टडी को बोला जाता है बच्चों क्या? सर्पेंटोलॉजी, ऑफिडोलॉजी, लेसर्टोलॉजी कहा जाता है लिजर्ड की स्टडी को। लेकिन आप याद रखें herpetology is a study of reptiles, serpentology और ophidiology is a study of snakes. The largest reptile today are the Komodo dragon. Komodo dragon जो है वो मॉनिटर लिजर्ड है बच्चों, और जो मॉनिटर लिजर्ड है वो सबसे लार्जेस्ट रेप्टाइल माना जाता है, ठीक है, आज के टाइम में मिलने वाला, जिसे हम वेरेनस या गो भी कहते हैं, जिसे वोरेनस कमोडेंसिस कहते हैं, ऑफ इंडोनेशिया में मिलता है, जो कि एक लिजर्ड है। इसके लिए हम मॉनिटर लिजर्ड वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। क्या वर्ड यूज़ कर सकते हैं बच्चों? मॉनिटर लिजर्ड, जो करीब 3 मीटर लेंथ होती है जिसकी। और अगर हम रेप्टाइल में अगर बात कर रहे हैं लिजर्ड में, लेकिन क्रोकोडाइल की बात करें तो वो 7 मीटर तक लॉन्ग होता है। पाइथन की बात करें, अजगर की बात करें जो कि पॉइजनस होता है या नॉन पॉइजनस, याद रखें पाइथन होता है नॉन पॉइजनस स्नेक, और ये नॉन पॉइजनस स्नेक जो है वो अप्रॉक्स होता है 10 metre long. And giant tortoise का वेट अप टू होता है 600 केजी। आज के लेक्चर में मैं आपको एक ऐसे ही जायंट टॉर्टोइज का एक फ़ोटो दिखाने वाला हूँ, तो देखिए बच्चों, पढ़ते जाइए, आगे जायंट टॉर्टोइज का एक फ़ोटो भी आएगा। और उसी टॉर्टोइज का फोटो दिखाएंगे जिसका वेट 500 केजी या उससे भी ज़्यादा है लगभग, ठीक है। तो जाइंट टॉर्टोइज जिनका वेट अप टू 600 केजी होता है। तो मैंने इन रेप्टाइल्स के मेंबर्स के बारे में बताया। इवन इनका लाइफ स्पैन भी बहुत ज़्यादा होता है और ये बहुत बड़े क्रिएचर्स हैं। जैसे आपने बहुत बड़ा रेप्टाइल सुना होगा, जितना बड़ा अगर हम बात करें वो कौन सा है, कौन? डायनासोर। डिफरेंट टाइप के डायनासोर, टायरानोसॉर, ट्राइसेराटॉप्स, ब्रैकियोसॉर्स, स्टैगोसॉर्स, ये डिफरेंट टाइप के डायनासोर्स हैं और सभी रेप्टाइल्स को बिलोंग करते हैं जो रेप्टाइल्स मीजोजोइक एरा के जुरासिक पीरियड में डोमिनेंट थे। बात करते हैं इंपॉर्टेंट कैरेक्टर REPTILIA के। ये बिल्कुल हमने बेसिक बात की, अब कैरेक्टर की बात करते हैं। इनकी बॉडी कवर्ड होती है ड्राई एंड कॉर्निफाइड स्किन से। आपने कॉर्निफाइड स्किन देखी भी होगी कैमलियन में, कैलोटिस में एंड क्रोकोडाइल में। कैसी होती है? Dry and cornified skin having epidermal scales and scutes. Epidermal scales और स्क्यूट्स प्रेजेंट होते हैं, मतलब पूरी बॉडी के ऊपर एपिडर्मल स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स की कवरिंग होती है। और स्नेक्स और लिजर्ड अपने इस स्केल्स और स्किन की कवरिंग को, इन एक्टोडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स की कवरिंग को हटाते रहते हैं और इसे एज ए स्किन कास्ट रिमूव करते हैं, ठीक है। और ये स्केल्स जो हैं वो प्रिवेंट करते हैं loss of body water, body से वाटर के लॉस को रोकते हैं। And so reptile do not require a moist environment like amphibia. मतलब मैं कुल मिला के आपको एक सिंपल सी बात बोलना चाहता हूँ। अगर मैं एक लाइन इसके ब्रैकेट में, जो मैंने पूरी बात लिखी, अगर इसके ब्रैकेट में मैं अगर एक बात लिख देता हूँ कि reptiles are they are first successful full terrestrial vertebrates. आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए जो मैंने लिखा है, फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट। समझिएगा, एम फिशेस की बात करें, फिशेस वर्टिब्रेट थे, एग्नाथा के मेंबर में साइक्लोस्टोमेटा की बात करें वो वर्टिब्रेट थे, साइक्लोस्टोमेटा के मेंबर एक्वेटिक हैं, फिशेस एक्वेटिक हैं, एम्फीबिया टेरेस्ट्रियल है लेकिन रिप्रोडक्शन के लिए उसको जाना पड़ता है वाटर में। लेकिन अगर हम बात करते हैं रेप्टाइल्स की, तो रेप्टाइल्स तो हैं फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट, क्योंकि पहली बात जब इनके रिप्रोडक्शन की बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इनके अंदर होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। इसके अलावा हमें पता चलेगा कि इनके एग के ऊपर protective egg shell, leathery shell present है, क्लेडोइक एग होगा, और एग में यॉक का अमाउंट ज़्यादा होगा, high amount of yolk, megalecithal और मैक्रोलेसिथल और पॉलीलेसिथल एग होगा। और एक बात और, एडल्ट में बॉडी के ऊपर एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स की कवरिंग है, और ये एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स इनकी बॉडी को डेसिकेशन से बचाते हैं, सूखने से बचाते हैं, बॉडी से वाटर के एवेपोरेशन को रोकते हैं, बॉडी से वाटर के लॉस को रोकते हैं, जिसकी वजह से अगर किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर बॉडी से वाटर के लॉस को रोका जाए तो सिंपल सी बात है उनके अंदर पानी की कमी नहीं होगी, डिहाइड्रेशन नहीं होगा, उनकी लैंड पर लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव करने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसका मतलब अगर हम बात करें कि Reptiles first successful terrestrial vertebrate हैं क्योंकि उनकी बॉडी पे एपिडर्मल स्केल्स एंड स्क्यूट्स होते हैं। लेकिन स्नेक्स एंड लिजर्ड डेवलपमेंट के टाइम में अपनी बॉडी से इन स्केल्स की कवरिंग को हटाते हैं और इस प्रोसेस को बोला जाता है मॉल्टिंग। क्या वर्ड यूज़ करते हैं इसके लिए बच्चों? हम मॉल्टिंग करते हैं। मॉल्टिंग और एक्डेसिस वर्ड यूज़ करते हैं इसके लिए हम। तो मॉल्टिंग का प्रोसेस करते हैं जिसकी वजह से ये अपनी बॉडी से स्किन कास्ट के फॉर्म में इन स्केल्स को हटाते हैं। कौन कौन? स्नेक्स एंड लिजर्ड। अच्छे से याद रखेंगे इस बात को कि क्यों रेप्टाइल्स को फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट कहा गया है। ऐसे ही फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट मैंने आपको लिखवाया था, बताया था आर्थ्रोपोडा में due to presence of chitinous exoskeleton arthropods हैं फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट। जबकि आज हम बात कर रहे हैं फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट्स की, जिनका नाम है REPTILIA और इसका रीजन है प्रेजेंस ऑफ एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट्स ऑन बॉडी सरफेस। और बात करते हैं बच्चों जनरल कैरेक्टर के बाद और कुछ कैरेक्टर पे आते हैं इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स में। सेकंड कैरेक्टर आ जाता है, अभी मैंने ये पॉइंट बताया आपको। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, respiration is only through lungs. Lungs से रेस्पिरेशन होता है, जो अगर, अगर हम बात करें जो एक्वेटिक है उनमें गिल्स होंगे नो डाउट, लेकिन जो लैंड पर है उनमें मेनली रेस्पिरेशन किससे होगा? लंग्स से। क्योंकि ओनली थ्रू लंग्स क्यों लिखा है? क्योंकि हमने इससे पहले एम्फीबिया जब पढ़ा था तो वहाँ पर क्यूटेनियस रेस्पिरेशन भी था, वहाँ पर बक्कोफेरेंजियल रेस्पिरेशन भी था, पल्मोनरी रेस्पिरेशन तो था ही, और इवन वहाँ पर हमने एक्वेटिक फॉर्म के अंदर या लार्वा के अंदर गिल्स की भी बात की थी। लेकिन REPTILIA के मेंबर में लंग्स से रेस्पिरेशन होता है, which is improved by the development of ribs. Ribs का डेवलपमेंट हो गया जिसकी वजह से लंग्स की एफिशिएंसी बढ़ जाती है। लिम्स आपको पता है टेट्रापोडा में, तो वैसे तो अगर आप स्नेक को देखें तो लिम्स प्रेजेंट नहीं होते, आप सभी को पता है वेस्टिजियल फॉर्म में होते हैं, लेकिन अगर लिम्स प्रेजेंट हुए तो हमेशा कितने होंगे? टू पेयर। आपको पता है हम टेट्रापोडा में आते हैं और REPTILIA भी टेट्रापोडा में आते हैं। पेंटाडेक्टाइल, पेंटाडेक्टाइल का मतलब क्या होता है? फाइव फिंगर्स। कितनी फिंगर होंगी? फाइव फिंगर्स होंगी लिम्स में, और लिम्स में अगर फाइव फिंगर्स हों तो उसको हम कौन से लिम्स बोलेंगे? पेंटाडेक्टाइल लिम्स। और पेंटाडेक्टाइल लिम्स तो हमारे पास भी हैं, तो वैसे इनके पास भी कैसे होते हैं? Pentadactyl limbs. Digits have horny claw, digits में हॉर्नी क्लॉ प्रेजेंट होते हैं, पंजे प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, और पॉइंट की बात करते हैं, माउथ इज टर्मिनल, बॉडी के एक एंड पर माउथ होगा। कॉनिकल टीथ होंगे, कॉनिकल शेप टीथ होंगे, which are pleurodont in lizard. Lizard and snake के टीथ जो होते हैं वो होते हैं प्लूरोडोंट टीथ। कैसे टीथ होते हैं बच्चों? प्लूरोडोंट टीथ होते हैं। और अगर हम स्नेक्स की बात करें, लिजर्ड एंड स्नेक्स के, लेकिन अगर हम क्रोकोडाइल की बात करें तो उनके टीथ होते हैं थीकोडोंट। अगर किसी एनिमल में टीथ जो है, समझिएगा एक बार, जैसे अगर मैं बोलता हूँ ये है जॉ बोन, और जॉ बोन के ऊपर टीथ जो है अटैच है, जो वो टीथ इस तरह से अटैच है, मैं टीथ बनाता हूँ, अगर टीथ उसके मार्जिन पे लगा हुआ है, अगर टीथ इस तरह से मार्जिन पे लगा हुआ है तो इस तरह के टीथ के लिए वर्ड यूज़ करते हैं प्लूरोडोंट टीथ। कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं बच्चों? प्लूरोडोंट टीथ। अगर जॉ बोन के मार्जिन पर टीथ लगा हुआ है, किस पे लगा हुआ है? जॉ बोन में मार्जिन पर टीथ लगा हुआ है तो उसके लिए वर्ड यूज़ कर लेते हैं हम कौन सा, प्लूरोडोंट टीथ, जो हमें मिलता है लिजर्ड एंड स्नेक्स में। लेकिन अगर हम बात करें थीकोडॉन्ट टीथ, जो हमारे पास भी है बच्चों, हमारा थीकोडॉन्ट टीथ क्या होता है, ये हमारी जॉ बोन और जॉ बोन के अंदर एक बोनी सॉकेट डेवलप हो गया है। जॉ बोन के अंदर एक बोनी सॉकेट प्रेजेंट होता है और इस बोनी सॉकेट के अंदर टीथ प्रेजेंट होता है। टीथ जो होता है बोनी सॉकेट के अंदर प्रेजेंट होता है। मैं वापस से बोनी सॉकेट बनाता हूँ बच्चों, ये एक बोनी सॉकेट बनाया मैंने और इस बोनी सॉकेट के अंदर टीथ बनाते हैं। देखिए टीथ जो है वो इस बोनी सॉकेट के अंदर बनाए जाते हैं। ये हमारा टीथ है जो इस बोनी सॉकेट के अंदर फिक्स है। टीथ की ये रूट है जो इस बोनी सॉकेट में फिक्स है। इस तरह का टीथ जिसमें हमारे टीथ की रूट बोनी सॉकेट में फिक्स होती है, ये हमारा क्या है बच्चों, टीथ, ये है टीथ। और टीथ जो है ये जॉ बोन के अंदर सॉकेट बना हुआ है, उसके अंदर फिक्स है। तो इस तरह के टीथ के लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम क्या बच्चों, थीकोडॉन्ट टीथ। कौन सा टीथ होगा ये, थीकोडॉन्ट टीथ। तो thecodont teeth are teeth in which root of teeth embedded in bony socket of jawbone is called thecodont, and if teeth partially attached with on the lateral surface of jawbone is called, कौन से टीथ बोल देंगे बच्चों, प्लूरोडोंट टीथ। प्लूरोडोंट टीथ हमें देखने को मिलते हैं किस किस के अंदर, लिजर्ड एंड स्नेक्स में, जबकि थीकोडॉन्ट टीथ प्रेजेंट होते हैं किसमें बच्चों, क्रोकोडाइल में। क्रोकोडाइल के टीथ हैं थीकोडॉन्ट। एंडोस्केलेटन कैसा होगा बच्चों, बोनी बोन से बना हुआ एंडोस्केलेटन है। स्कल मोनोकॉन्डाइलिक होगी, सिंगल ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल होगा। हमारी स्कल में दो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल है। लास्ट में जब हम एम्फीबिया, REPTILIA, एव्स और मैमेलिया को पढ़ लेंगे तब हम इनको कंपेयर भी करेंगे एक बार इन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग। स्कल कैसी होगी बच्चों, मोनोकॉन्डाइलिक स्कल होगी। हार्ट कैसा होगा, थ्री चैम्बर्ड होगा और पार्शली फोर चैम्बर्ड होगा, और interventricular septum is incomplete, heart is incompletely four chambered in crocodile and two systemic arch are present, erythrocyte are oval and nucleated. चलिए ऐसा करते हैं, इस सिक्स नंबर के पॉइंट को समझाने के लिए मैं आपको अलग से लेके चलता हूं नेक्स्ट पेज पर। अगर हम बात करें इनके हार्ट की, इनका हार्ट जो होगा वो होगा incomplete four chambered. Incomplete four chamber heart का डायग्राम देखिए कैसे बनता है। अगर हम बात करें इनके हार्ट में, इनके हार्ट में दो एट्रिया हैं, दो एट्रिया हैं बच्चों, लेकिन वेंट्रिकल जो है ना वो भी दो हैं, लेकिन वेंट्रिकल एक दूसरे से कंप्लीटली सेपरेट नहीं है। इस तरह का वेंट्रिकल है, आप देखिए डायग्राम में दोनों एट्रिया, ये राइट एट्रिया, ये लेफ्ट एट्रिया, ये राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल, और आप देख रहे हैं राइट और लेफ्ट एट्रिया के बीच में एक सेप्टा है। राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी सेप्टा है, लेकिन राइट एंड लेफ्ट एट्रिया के बीच में जो सेप्टा है वो कंप्लीट इंटर एट्रियल सेप्टम है, इसलिए पूरी तरह से सेपरेट है। लेकिन क्या दोनों वेंट्रिकल पूरी तरह से सेपरेट है? इसका मतलब इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम कंप्लीट नहीं है। इसका मतलब वेंट्रिकल को अगर काउंट किया जाएगा तो वेंट्रिकल बोला जाएगा कितना वेंट्रिकल होता है, एक ही वेंट्रिकल होता है। अगर एक ही वेंट्रिकल होगा तो या तो मैं इसे बोलूँ one two and three chambered heart, या फिर मैं इसे बोलूँ वन टू थ्री फोर लेकिन इनकम्प्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट, तो याद रखिए इनकम्प्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है।
इसके अलावा अगर हम बात करें इनके पास एओर्टा जो होता है, उस एओर्टा जो है वो दो सिस्टेमिक आर्च अराइज होते हैं। एओर्टा से कितने सिस्टेमिक आर्च अराइज होते हैं बच्चों? दो सिस्टेमिक आर्च अराइज होते हैं और वो सिस्टेमिक आर्च राइट साइड भी होता है, लेफ्ट साइड भी। आप जानते हैं कि हमारे अंदर ओनली लेफ्ट एओर्टिक आर्च होता है, सिस्टेमिक आर्च होता है, लेकिन इनके पास राइट एओर्टिक आर्च भी होता है और इनके पास लेफ्ट एओर्टिक आर्च भी प्रेजेंट होता है। तो इसका मतलब दो सिस्टेमिक आर्च प्रेजेंट होते हैं इनकी हार्ट में। ठीक है, अब मैं आपको उस पॉइंट के बारे में वापस बात करते हैं। क्या बात की बच्चों, हार्ट इज यूजुअली थ्री चैम्बर्ड और पार्शली फोर चैम्बर्ड। अब आपको समझ आई होगी बात। Interventricular septum is incomplete. Interventricular septum ये था जो क्या है इनके अंदर इनकम्प्लीट है। और बात करते हैं बच्चों, heart is completely four chambered in crocodile. बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, आपको पता है जो बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है वहां पर लग जाता है हमारा फाइव स्टार। तो याद रखें heart is completely four chambered होगा किसमें, क्रोकोडाइल में। ठीक है, two systemic arch are present. कितनी सिस्टेमिक आर्च होगी? दो सिस्टेमिक आर्च। देखिए राइट एओर्टिक आर्च या सिस्टेमिक आर्च भी और लेफ्ट एओर्टिक आर्च या सिस्टेमिक आर्च भी इनके पास प्रेजेंट है। इरिथ्रोसाइट ओवल होंगी एंड न्यूक्लिएटेड होंगी, बिल्कुल फिशेस एंड एम्फीबिया की तरह। इनके पास भी है बाइकॉन्वेक्स। इवन कैसी होगी साथ में अगर हम बात करें कैसी होगी, बाइकॉन्वेक्स होगी, बाइकॉन्वेक्स आरबीसी होगी। साथ में कैसी आरबीसी होगी बच्चों, ओवल शेप आरबीसी होगी और न्यूक्लिएटेड आरबीसी होगी। ठीक है, ऐसी ही फिशेज में, ऐसी ही एम्फीबिया में। तो आई थिंक सर्कुलेशन आपको समझ में आया होगा, हार्ट का डायग्राम भी आपके सामने बताया गया। किडनी यहाँ से स्टार्ट हो गई है मेटानेफ्रिक। फिशेज के अंदर मीजोनेफ्रिक थी, एम्फीबिया में भी मीजोनेफ्रिक थी, लेकिन यहाँ पर वेल डेवलप्ड नेफ्रॉन है, बोला जाएगा मेटानेफ्रिक किडनी, और इनका एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है यूरिक एसिड, इसलिए बोला जाएगा इन्हें यूरिकोटेलिक। यूरिनरी ब्लैडर एब्सेंट होता है स्नेक्स में एंड क्रोकोडाइल में, लेकिन लिजर्ड में यूरिनरी ब्लैडर प्रेजेंट होता है। लेकिन याद रखना स्नेक्स में और क्रोकोडाइल में यूरिनरी ब्लैडर क्या होगा, एब्सेंट होगा। और बात करते हैं बच्चों एक्सक्रीशन की भी हमने बात की, और कुछ पॉइंट के अकॉर्डिंग कंपेयर करते हैं। अगर हम बात करते हैं next, cranial nerves are twelve pair. अगर हम बात करें फिशेज में टेन पेयर, एम्फीबिया में टेन पेयर, लेकिन रेप्टाइल्स में ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व है, बिल्कुल हमारी तरह है। इनके पास एक स्पेशल ऑल्फैक्टरी ऑर्गन होता है जिसका नाम होता है जैकबसन ऑर्गन और vomeronasal organ. Nasal organ, vomeronasal vomer bone है, vomer bone Y shape bone होती है जो नोज में प्रेजेंट है, नोज के लोअर पार्ट में। उस नो, नोज के लोअर पार्ट में मिलने वाली एक साइंटिस्ट के नाम से जिस ऑर्गन को बोलते हैं जैकबसन ऑर्गन, जो वोमर बोन के पास है इसलिए बोल दिया वोमेरोनेजल ऑर्गन, जो होता है present in the roof of buccal cavity. Buccal cavity के रूफ पर होता है, नोज के नीचे होता है, कंसर्न विद स्मेल। इसका मतलब मैं सीधा सीधा कह सकता हूं कि जैकबसन ऑर्गन जो है वो एक ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर है। ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर वो होता है जो रिलेटेड होता है स्मेल से। तो याद रखें इनके पास है जैकबसन ऑर्गन जो स्मेल से रिलेटेड होता है, is well develop in snakes and lizard. Snakes में और लिजर्ड में ये जैकबसन ऑर्गन वेल डेवलप होता है। तो याद रखें स्नेक्स और लिजर्ड में एक स्पेशल ऑल्फैक्टरी ऑर्गन है, नाम आपको याद रखना चाहिए जैकबसन ऑर्गन और वोमेरोनेजल ऑर्गन। और ऑल्फैक्टरी ऑर्गन, स्मेल का जो ऑर्गन है उसका फंक्शन बताने की जरूरत नहीं है, but they do not have external ear opening. इनके पास एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग नहीं होती। बिल्कुल एम्फीबिया की तरह टिम्पेनम रिप्रेजेंट करता है ईयर को। टिम्पेनम को हम टिम्पेनिक मेम्ब्रेन या ईयर ड्रम भी कह सकते हैं। सेक्सेस सेपरेट होंगे। Males usually have a muscular copulatory organ, male के पास मस्कुलर कॉपुलेटरी ऑर्गन होगा। यूनिसेक्सुअल है बच्चों। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, अभी मैंने बताया था, इसलिए सक्सेसफुल टेरिस्ट्रियल वर्टिब्रेट हैं। मोस्टली ओवीपेरस होंगे। एंड डेवलपमेंट कैसा होगा? डायरेक्ट। अब आगे कोई लार्वा आने वाला नहीं है। रेप्टाइल्स, एव्स और मैमल्स का कोई लार्वा नहीं होता। सम मेंबर्स आर विविपेरस, कुछ मेंबर्स विविपेरस भी होते हैं और कोई मेटामॉर्फोसिस स्टेज नहीं होती, याद रखिएगा इस बात को। एग्जाम्पल को बताने से पहले मैं आपको इनके कुछ अदर कैरेक्टर जो मैंने बोले थे उन कैरेक्टर के बारे में और बात करना चाहता हूँ। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनका एग जो है वो कैसा है? मैक्रोलेसिथल एग। कैसा एग होगा बच्चों? मैक्रोलेसिथल एग। हम यहाँ पर बहुत सारे कैरेक्टर की बात करेंगे, इसलिए देखते जाइए हम किन किन कैरेक्टर की बात करते हैं। मैक्रोलेसिथल एग होगा जिसमें यॉक का अमाउंट क्या होगा बच्चों? बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। लेदरी शेल होगा एग पर, लेदरी शेल प्रेजेंट होगा। लेदरी शेल होने की वजह से अगर मैं बोलूँ कि एग जो होगा वो होगा क्लिडोइक एग। कैसा एग होगा बच्चों? क्लिडोइक एग होगा। तो याद रखें मैक्रोलेसिथल एग है, क्लिडोइक एग है, एग में यॉक का अमाउंट ज़्यादा है, एग पे एग शेल प्रेजेंट है। इसके अलावा अगर हम और बात करें इनके एग से रिलेटेड पॉइंट की, अगर हम बात करें some members are viviparous, some are viviparous. बात करते हैं कौन-कौन से मेंबर इनके विवीपेरस हैं। अगर कुछ मेंबर्स की बात करें जो विवीपेरस हैं तो लिस्ट देखते हैं बच्चों। विवीपेरस जो हैं, एक तो हो जाएगा फ्राइनोसोमा, फ्राइनोसोमा, एक हो जाएगा आपके कैमेलियन, सुना होगा बच्चों कैमेलियन बहुत कॉमन नेम है, कैमेलियन। ये दोनों क्या हैं बच्चों? ये दोनों ऐसी लिजर्ड है जो विवीपेरस होती हैं। ऐसे ही दो नाम और बताना चाहता हूं आपको, वाइपेरा रुसेली, एक नाम है वाइपेरा रुसेली और एक नाम है बच्चों Hydrophis. Hydrophis is a very poisonous snake, most poisonous snake भी बोला जाता है, और एक्चुअली ये है सी स्नेक। स्नेक जो है जो ओशन में मिलता है, ये एक सी स्नेक है। वाइपेरा रुसेली एंड हाइड्रोफिस ये दोनों हैं स्नेक्स। क्या है बच्चों? स्नेक्स। तो ये दोनों ऐसी लिजर्ड हैं फ्राइनोसोमा एंड कैमलियन जो कि विविपेरस होती हैं, और वाइपर रुसेली एंड हाइड्रोफिस ऐसे स्नेक हैं जो क्या होते हैं? विविपेरस होते हैं। तो मैंने बताया कि इनका एक मैक्रोलेसिथल है, लेदरी शेल है, ये विविपेरस हैं। कौन कौन विविपेरस है? Phrynosoma and chameleon are viviparous lizards, while Vipera russelii and Hydrophis are viviparous snakes हैं बच्चों। और बात करते हैं, और भी बहुत सारे पॉइंट की हम बात कर सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर एक पॉइंट और लेते हैं, यहाँ पर एक पॉइंट की और बात करें, इनके पास क्या प्रेजेंट होगा बच्चों? इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है बच्चों, वो क्लोएका प्रेजेंट होगा।
क्या होगा? क्लोएका। क्लोएका कॉन्ड्रिक्थीज की फिशेस में भी था, क्लोएका आपको एम्फीबिया में भी मिला था और REPTILIA में भी क्लोएका का। Cloaca is a common chamber for reproductive tract, digestive tract and excretory tract. ठीक है, उनके लिए जो कॉमन चैम्बर होता है उसके लिए क्या वर्ड यूज करते हैं बच्चों? क्लोएका। ठीक है, तो क्लोएका इनमें भी होगा। और बात करते हैं बच्चों poisonous maxillary teeth. Poisonous maxillary teeth जो होते हैं इनके, याद रखना जो टीथ हैं कौन से टीथ हैं, मैक्सिलरी टीथ पॉइजनस हैं। टीथ्स आर कॉल्ड, क्या बोला जाता है बच्चों? आप सभी ने नाम सुना होगा, poisonous maxillary teeths are called fangs. इनके पॉइजनस टीथ के लिए वर्ड यूज करते हैं फैंग्स, जो कॉनिकल शेप है, पहले लिखा हुआ था बच्चों, कॉनिकल शेप टीथ होते हैं जिनको बोला जाता है फैंग्स। और पॉइजनस ग्लैंड किससे बनती है बच्चों? Poisonous glands, poisonous glands are formed by, formed by modification of, modification of parotid salivary gland. बिल्कुल जैसे टोड भी पॉइजनस था और उसकी सलाइवरी जो पॉइजनस ग्लैंड थी वो भी पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड की मॉडिफिकेशन से बनती है, वैसे ही अगर हम यहाँ पर भी बात करें कि जो हमारा क्या होता है पॉइजनस स्नेक होता है, उसके पास पॉइजनस ग्लैंड होती है जो पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड या सुपीरियर लेबियल सलाइवरी ग्लैंड की ही मॉडिफिकेशन से बनती है। और एक और पॉइंट की बात करते हैं बच्चों, पॉइजन ऑफ स्नेक सुना होगा बच्चों, poison of snake is called, क्या बोला जाता है बोलिए? Poison of snake is called venom. सुना है ना बच्चों सभी ने? स्नेक के पॉइजन के लिए जो वर्ड यूज़ करते हैं वो क्या होता है बच्चों? वेनम। स्नेक के पॉइजन के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है वेनम। वेनम के बारे में मैं क्यों बात करना चाहता हूँ, क्योंकि वेनम जो है वो दो तरह का होता है। स्नेक का पॉइजन जो है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है हीमोटॉक्सिक। हीमोटॉक्सिक वो है जो आरबीसी का ब्रेकडाउन करवाता है, वो आरबीसी पे इफेक्ट डालता है, वो होता है हीमोटॉक्सिक। और हीमोटॉक्सिक पॉइजन होता है वाइपर का। वाइपर रुसेली या वाइपर या वाइपर की और भी जो वैरायटीज़ हैं उन सभी का होता है पॉइजन हीमोटॉक्सिक। वाइपर का ही फोटो था जो हमारा पहला डायग्राम था, ये वाइपर ही है बच्चों। इस वाइपर का पॉइजन जो होता है वो हीमोटॉक्सिक होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें एक और पॉइजन होता है जिसका हो, जिसका नाम होता है neurotoxic, and neurotoxic poison is usually cardiotoxic also. तो कोबरा आपने बहुत कॉमन सुना होगा बच्चों, क्रेट आपने कॉमन सुना होगा, रैटल स्नेक आपने कॉमन सुना होगा। ये जितने भी कॉमन स्नेक्स हैं इन सभी का पॉइजन जो होता है वो कैसा होता है? न्यूरोटॉक्सिक, जो नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट डालता है और उसकी वजह से बॉडी में पैरालिसिस जैसे अटैक आते हैं। तो याद रखें कोबरा एंड क्रेट का पॉइजन न्यूरोटॉक्सिक है एंड वाइपरा का पॉइजन हीमोटॉक्सिक है। और वेनम जो है क्या है actually? Poison of snake is called venom. और हॉर्स के सीरम से हमने एंटी वेनम तैयार किया है और एंटी वेनम जो हमने तैयार किया है उसे तैयार किया गया है हॉफकिन इंस्टीट्यूट मुंबई में। हॉफकिन इंस्टीट्यूट मुंबई में एंटी वेनम्स बनाए जाते हैं, सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट में भी बनाए जाते हैं और हॉफकिन इंस्टीट्यूट मुंबई में हॉर्स के सीरम को यूज़ करते हुए इन वेनम के अगेंस्ट एंटी वेनम डेवलप किए गए हैं।
हीमोटॉक्सिक पॉइजन वाइपर का पॉइजन है और neurotoxic poison cobra and krait का पॉइजन है। तो मैंने आपको क्या क्या बताया बच्चों, मैंने आपको सबसे पहले REPTILIA एनिमल डाइवर्सिटी में हमने क्लास एम्फीबिया लास्ट क्लास में बात की थी। इस क्लास में हमने REPTILIA क्लास के बारे में बात की है और REPTILIA में आपको बताया गया उनके जनरल कैरेक्टर, उनकी कितनी स्पीशीज़ हैं, वो कोल्ड ब्लडेड हैं, उनका गोल्डन एज कौन सा, व्हाट इज़ हर्पेटोलॉजी, और सबसे बड़े रेप्टाइल्स के बारे में हमने फीचर्स की बात की और उसके बाद उनकी इंपॉर्टेंट क्लासेस, क्लास के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर की बात की, उनकी स्किन के बारे में बात की, बताया गया कि क्यों रेप्टाइल्स हैं फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट। फिर हमने बात की कि इनके अंदर रेस्पिरेशन कैसे होगा, एक्सक्रीशन कैसे होगा, सर्कुलेशन कैसा होगा, एंडोस्केलेटन कैसा होगा, माउथ कैसा, टीथ कैसे, इन सब के बारे में बात करने के बाद हमने नर्वस सिस्टम की बात की, नर्व्स की बात की और रिप्रोडक्शन के पॉइंट की बात की। उसके बाद आपको बताया गया कि इनका एग कैसा होगा, इनके कुछ मेंबर विविपेरस हैं तो वो कौन-कौन सी लिजर्ड हैं जो विविपेरस हैं, फ्राइनोजोमा एंड कैमेलियन, और ऐसे कौन-कौन से स्नेक्स हैं जो विविपेरस हैं, वाइपेरा रुसेली एंड हाइड्रोफिस। इनके पास भी क्लोएका होगा, पॉइजनस मैक्सिलरी टीथ इनके कहलाते हैं फैंग्स, और इनकी पॉइजनस ग्लैंड जो हैं वो बनती हैं modification of parotid salivary gland से। इनके पॉइजन को कहा जाता है वेनम, वाइपर का पॉइजन हीमोटॉक्सिक, कोबरा और क्रेट का वेनम न्यूरोटॉक्सिक। देखते हैं कौन-कौन से मेंबर्स आते हैं REPTILIA में। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स की बात करते हैं बच्चों। अगर हम एग्जाम्पल्स की बात करें तो सबसे पहला एग्जाम्पल है चैलॉन, जिसको कहा जाता है टर्टल। टेस्टूडो वो है टॉर्टोइज, आप देख सकते हैं ये रहा टर्टल इस डायग्राम में जो शो किए जा रहे हैं डायग्राम में देखिएगा ये क्या है बच्चों, चैलॉन जिसको कहा जाता है टर्टल। आप देख सकते हैं इसके लिम्स को, ये मरीन वाटर में मिलता है, ठीक है, लैंड पर नहीं आता, ये वाटर में ही रहता है, चैलॉन टर्टल। टेस्टूडो टॉर्टोइज है। कैमेलियन ये दिख रही है बच्चों आपको, कैमेलियन, ये कैमेलियन है बच्चों, और कैमेलियन जो होता है उसके पास प्रीहेंसाइल टेल है। टेल देखिए बच्चों, ये अपनी टेल को कॉइल कर सकता है किसी भी ब्रांच के, किसी भी ट्री ब्रांच पे कॉइल कर सकता है, इसलिए क्या बोलेंगे हम इसको कि इसके पास प्रीहेंसाइल टेल होती है कैमेलियन के पास, और इसके पास लॉन्ग लिजर्ड के पास क्या होती है, एक लॉन्ग टेल होती है। तो chameleon is a tree lizard. Calotes is a garden lizard. Actually गिरगिट जो होता है ब्राउन कलर का वो होता है कैलोटिस, और जो कलरफुल होता है वो होता है कैमेलियन। क्रोकोडिलस क्रोकोडाइल दिख रहा है बच्चों, क्रोकोडिलस है क्रोकोडाइल। एलिगेटर भी, एलिगेटर भी एक क्रोकोडाइल जैसा ही होता है, लेकिन उसका माउथ थोड़ा कंपैरेटिवली नैरो होता है। हमारे घर में मिलने वाले लिजर्ड है हेमीडैक्टाइलस। और पॉइजनस स्नेक्स की बात करें तो नाजा दिख रहा है बच्चों, ये रहा नाजा, नाजा है कोबरा, नाजा है ना है किंग कोबरा। बंगेरस होता है क्रेट, क्रेट का डायग्राम मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताता हूँ, और वाइपर मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, ये है वाइपर। तो ये डायग्राम हो जाता है किसका, वाइपर का। तो वाइपर भी आपको बता दिया गया और भी एग्जाम्पल आपको बताए गए और कुछ अदर फीचर्स की भी हमने बात की। चलिए बात करते हैं इस क्लास REPTILIA के क्लासिफिकेशन की। REPTILIA के मेंबर्स को क्लासीफाई किया गया है, क्लास REPTILIA जो है इसके मेंबर्स को क्लासीफाई किया गया है दो सब क्लासेस में, और जो दो सब क्लासेस बनी हैं, ठीक है, वो है एनेप्सिडा एंड डायप्सिडा।
इसके अलावा भी और भी सब क्लासेस हैं, जिनमें से एक सब क्लास का नाम था यूरियप्सिडा, एक थी पैराप्सिडा और एक थी सेनेप्सिडा। लेकिन यूरियप्सिडा, पैराप्सिडा और सेनेप्सिडा के सभी मेंबर्स एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इसलिए हम उनके बारे में कोई बात नहीं करते। हमें बात करनी है इसके अंदर आने वाली दो क्लासेस एनेप्सिडा एंड डायप्सिडा। एनेप्सिडा की बात करें तो उसके दो ऑर्डर बने, एक ऑर्डर का नाम चेलोनिया और एक ऑर्डर का नाम कॉटिलोसूरिया। चेलोनिया नाम से समझ में आता है, जिसमें आता है चेलोन, चेलोन क्या है? टर्टल। और कॉटिलोसूरिया क्लास के अंदर आता है Seymouria. Seymouria is a connecting link between amphibia and REPTILIA. यहाँ पर कनेक्टिंग लिंक से ज़्यादा अच्छा वर्ड अगर लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं मिसिंग लिंक, क्योंकि सेमोरिया अब हमें लिविंग कंडीशन में नहीं मिलता। ठीक है, तो सेमोरिया भी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, इसलिए ऐसा कनेक्टिंग लिंक जो अब हमें नहीं मिलता, जैसे Archaeopteryx is a connecting link is between, आपने सुना होगा रेप्टाइल्स एंड एव्स, लेकिन क्या आर्कियोप्टेरिक्स आज हमें मिलता है? नहीं मिलता। आर्कियोप्टेरिक्स का हमें फॉसिल ही मिला है, इसलिए Archaeopteryx is also missing link between reptiles and Aves. वैसे Cotylosauria is also missing link between amphibia and REPTILIA. तो इस पॉइंट को याद रख सकते हैं आप। इसके अलावा अगर हम बात करें इनके बारे में और भी, ये मैंने आपको पहले एनेप्सिडा में चेलोनिया बता दिया, कॉटिलोसूरिया इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसके मेंबर भी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल याद रखते हैं, Seymouria is a missing link और connecting link between amphibia and REPTILIA. बात करते हैं डायप्सिडा की, जिसके अंदर आने वाले हैं मॉडर्न डे रेप्टाइल्स के बहुत सारे मेंबर्स, जिसमें बनते हैं दो सुपर ऑर्डर। पहला ऑर्डर है लेपिडोसोरिया और एक है आर्किसोरिया। आर्कोसोरिया ऑर्डर के अंदर आया क्रोकोडिलिया और क्रोकोडिलिया के साथ साथ आया एलिगेटर, गेविलिस, ये सब इसके अंदर आते हैं, क्रोकोडाइल आते हैं। जबकि लेपिडोसोरिया के दो ऑर्डर बनते हैं, एक है रिंकोसेफेलिया जिसमें आता है स्पिनोडॉन और टुआट्रा। मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि ये स्पिनोडॉन और टुआट्रा जो है ये मिलता है न्यूजीलैंड में। कहाँ मिलता है बच्चों? न्यूजीलैंड में मिलता है। और इसका लाइफ स्पैन होता है करीब, इसका लाइफ स्पैन अप्रॉक्स हंड्रेड ईयर होता है, हंड्रेड ईयर लाइफ स्पैन होता है। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात अगर आप इसके बारे में याद रखें कि ये है लिविंग फॉसिल। क्या है? Living fossil. और एक और बात याद रखें, इसके पास होती है third eye, third eye present होती है, तीसरी आंख रखने वाला है स्पिनोडॉन टुआट्रा जो न्यूजीलैंड में मिलता है, जिसका लाइफ स्पैन हंड्रेड ईयर होता है और ये लिविंग फॉसिल है। Living fossil is a living organism of ancient origin and have many primitive character. इसका मतलब ऐसा ऑर्गेनिज्म जो स्टेसीजेनेसिस शो करता है, या फिर मैं और अच्छा बोलूँ सिंपल वे में कि ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसका इवोल्यूशन नहीं हुआ है। इसका मतलब आज भी हमें स्पिनोडॉन वैसा ही मिलता है जैसा हज़ारों साल पहले हुआ करता था। इसका मतलब स्पिनोडॉन टुआट्रा एक रिंकोसेफेलिया का मेंबर है और बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा कॉमन नेम क्या होगा? टुआट्रा। लेपिडोसूरिया में, लेपिडोसूरिया के बाद हमारे लेपिडोसूरिया में ही दूसरा ऑर्डर बनता है जिसका नाम है स्क्वैमेटा।
स्क्वेमेटा के दो सब ऑर्डर बने हैं, एक सब ऑर्डर का नाम है लेसर्टिलिया और एक का नाम है ऑफिडिया। सिंपल वे में मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो सिंपल ये है कि लेसर्टिलिया में आती हैं लिजर्ड और ऑफिडिया में आते हैं स्नेक्स। ऑफिडिया में सब ऑर्डर में कौन आते हैं? स्नेक्स। और लेसर्टिलिया सब ऑर्डर में आता है कौन? लिजर्ड। लिजर्ड के बहुत सारे नाम हैं, कैमलियन, कैलोटिस, हेमिडेक्टाइलस, ड्रैको, बहुत सारे ऐसे लिजर्ड हैं जिनके नाम हम बात कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक नाम मैंने जो लिखा है वो मैं आपको एक एक्स्ट्रा नाम बताना चाहता हूँ, क्योंकि all lizards are non poisonous, one and only lizard is poisonous is Heloderma. ये एक अकेली ऐसी लिजर्ड है जो क्या होती है बच्चों? पॉइजनस। लिजर्ड यूजुअली पॉइजनस नहीं होती बच्चों, ये एलर्जिक हो सकती है किसी के लिए, पॉइजनस नहीं होती। हेलोडर्मा क्या है बच्चों? पॉइजनस लिजर्ड होती है। जबकि ऑफिडिया में तो स्नेक्स आने हैं, Naja naja, cobra, Naja haina, king cobra, Bungarus krait, Vipera viper, rattle snake, बहुत सारे स्नेक्स हैं और ये सारे स्नेक्स आते हैं सब ऑर्डर ऑफिडिया में। एक बार जल्दी से क्या बात की हमने, class REPTILIA की दो सब क्लासेस एनेप्सिडा, डायप्सिडा, बाकी यूरेप्सिडा, पैराप्सिडा, सिनेप्सिडा के मेंबर एक्सटिंक्ट हो गए हैं। एनेप्सिडिया के दो ऑर्डर, ऑर्डर चेलोनिया, कॉटिलोसूरिया। चेलोनिया में आता है चेलॉन टर्टल और कॉटिलोसूरिया में आते हैं सेमोरिया, जो अब मिसिंग लिंक के बीच फॉर्म में है एम्फीबिया और REPTILIA के। डायप्सिडा के दो सुपर ऑर्डर बने, लेपिडोसूरिया एंड आर्कोसूरिया। आर्कोसूरिया में आता है ऑर्डर क्रोकोडिलिया, जिसमें आते हैं क्रोकोडाइल, एलिगेटर, गैविलिस। लेपिडोसूरिया के दो ऑर्डर रिंकोसेफेलिया एंड स्क्वेमेटा। रिंकोसेफेली में आता है स्फिनोडॉन, जिनके कैरेक्टर आपको बताए गए टुआट्रा के, और स्क्वेमेटा के दो सब ऑर्डर जिसका नाम है लेसेटिलिया एंड ऑफिडिया। लेसेटिलिया में आती हैं लिजर्ड, ऑफिडिया में आते हैं स्नेक्स, ठीक है। और लेसेटिलिया में एक पॉइजनस लिजर्ड का नाम बताया हेलोडर्मा, और ऑफिडिया में तो बहुत सारे स्नेक्स आते हैं बच्चों, जिनमें से कुछ होते हैं पॉइजनस, कुछ होते हैं नॉन पॉइजनस। देखते हैं कुछ रेप्टाइल्स के डायग्राम। आपको सबसे पहले एक रेप्टाइल दिख रहा है बच्चों, ये है ड्रैको, और ड्रैको को बोला जाता है फ्लाइंग लिजर्ड। और आपको क्यों लग रहा होगा कि इसे फ्लाइंग लिजर्ड क्यों बोलते हैं, क्योंकि इनके फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब के बीच में स्किन का एक फ्लैप होता है, and flap of skin present between fore limbs and hind limb. ये दिख रहा है आपको flap, this flap is called patagia. इस फ्लैप के, के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं? पैटेजिया, जिसकी वजह से ये फ्लाई तो नहीं करते, इवन थोड़ा सा लीप कर सकते हैं। तो लीप करने की एबिलिटी के होने की वजह से ड्रैको को बोला जाता है फ्लाइंग लिजर्ड। ये इंडिया के कुछ पार्ट्स में देखने को मिलती है। ये जो दिख रहा है आपको, इसे बोला जाता है ट्रेरोपस, और जो अगर हम बात करें टेरोपस वो है फ्लाइंग फॉक्स। अगली बात करते हैं बच्चों, ये मैमल का डायग्राम है, यहाँ पर नहीं आना चाहिए वैसे। और ये जो है ये है, अगर हम इसकी बात करें, ये है अगर इसके नाम की बात करते हैं, ये क्या हो जाएगा बच्चों, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा ऐसा जाइंट टॉर्टोइज है जो इस डायग्राम में शो हो रहा है, जिसका वेट अप्रॉक्स 500 केजी से भी ज़्यादा है, वो है टॉर्टोइज। ठीक है, ये डायग्राम यहाँ पर नहीं आना चाहिए बच्चों। ठीक है, ये हम मैमल्स में बात करते हैं तो ये डायग्राम यहाँ पर नहीं एडजस्ट होगा। ठीक है, टॉर्टोइज की अगर हम बात करें, टॉर्टोइज देख सकते हैं ये है जाइंट टॉर्टोइज और इनका लाइफ स्पान अप्रॉक्स 180 ईयर 200 ईयर तक होता है और इनका वेट भी बहुत ज़्यादा होता है बच्चों जाइंट टॉर्टोइज में। एक डायग्राम और दिखाते हैं आपको, दो एक डायग्राम और देखते हैं बच्चों, यहाँ पर एक दो डायग्राम ऐसे हैं जो यहाँ पर नहीं आने चाहिए। ठीक है, एक डायग्राम और देखते हैं, वो डायग्राम जो है हमारा कौन सा है, वो डायग्राम आ जाएगा हमारा स्नेक का, और ये जो स्नेक है इसको बोला जाता है बंगेरस। ये है बंगेरस जिसे कहा जाता है क्रेट, ये है बंगेरस या क्रेट, ये भी एक पॉइजनस स्नेक है। तो आज हमने कौन-कौन सी बात की बच्चों, आज हमने बात की है, आज हमने बहुत सारी बात की है बच्चों, जिसके अंदर हमने बात की आज क्लास एनिमल डाइवर्सिटी में class REPTILIA की, जिसके जनरल कैरेक्टर्स की बात की, जनरल कैरेक्टर्स के बाद इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स की बात की, कुछ अदर कैरेक्टर्स और एक्सप्लेन किए गए, फिर हमने उसके एग्जाम्पल्स की बात की और उसके बाद हमने REPTILIA का क्लासिफिकेशन देखा और उसके बाद REPTILIA के कुछ मेंबर्स को आपके डायग्राम बताए गए। ठीक है, और चलिए तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास लेकर आएंगे एव्स, और उसके बाद एक और क्लास आएगी मैमेलिया, और एव्स और मैमेलिया क्लास करने के बाद हम fishes, amphibia, REPTILIA, Aves and Mammalia को कंपेयर करेंगे और उनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। हमने अभी तक 2-3 लेक्चर में इनके क्वेश्चंस की बात नहीं की है, इसलिए जब हम कंपेयर करेंगे और उसके बाद मैं कंपेरेटिव ही क्वेश्चन दूंगा आपको, आप उन क्वेश्चंस को कर पाएंगे तो आपके कंसेप्ट काफ़ी हद तक क्लियर होंगे। तो आप अच्छे से जब तक ऐसा कीजिए, इनको देखिए और अच्छे से ATP के वीडियोस की हेल्प लेते रहिए। तब तक के लिए थैंक यू।